Everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके क्लर्क के एग्ज़ाम को, जो कि आपकी CSK palampur 2021 में हुआ था, आपके अप्रैल मंथ में हुआ था ये एग्ज़ाम। तो हम इसको डिस्कस करेंगे क्योंकि इसमें जो आपके क्वेश्चंस हैं, आपके जनरल जीके से लेके जो आपके क्वेश्चंस थे वो बहुत अच्छे थे, बहुत ही अच्छे लेवल के थे एंड आपको आने वाले एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चंस देखने को डेफिनेटली मिल सकते हैं। ठीक है, इसमें हमारे पास इंडियन जीके है, देन आपके पास इंटरनेशनल जीके है, आपके पास करंट अफेयर्स है, हिमाचल जीके है, देन आपके पास रीजनिंग का क्वेश्चन भी है इसमें, फिर आपके पास इसमें, अ, और क्या है, इंग्लिश एंड हिंदी सेक्शन है। तो हम सबको डिस्कस करेंगे, इस पूरे पेपर को डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो थोड़ी लंबी बन जाती है तो उसको पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाएगा। सो, बिना टाइम वेस्ट किए लेट्स स्टार्ट। बट उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, सो दैट आपको हर important update time to time मिलती रहे। सो, बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की, when did partition of Bengal formally came into force. See, इसमें इनटू फोर्स पूछा गया है, तो फोर्स में कब आई थी? वो आई थी अक्टूबर 16 1905 को। ठीक है, अक्टूबर 16 1905 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है। एंड इस पेपर में आप देखोगे जीके जो है बहुत ही अच्छे लेवल की पूछी गई है एंड अच्छी पूछी गई है। नेक्स्ट है हु इज़ ग्रेटा थनबर्ग। तो आपने अगर देखा होगा इनको तो अभी, अ, रिसेंटली थोड़े टाइम पहले ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थे, तो आपके इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट है ये। ठीक है, C is the correct answer. Next आपका Kanjur is the text of which C, तो इसमें आपका है सेक्ट, फिर इसमें जो है आपका ये किससे रिलेटेड है, ये आपके बुद्धिज़्म से रिलेटेड है, तो A is the correct option. Next बात करेंगे from the region saffron got GI tag. तो कहाँ से सैफरन को जीआई टैग मिला है? तो आपके कश्मीर से मिला है। ठीक है, आपको पता है कश्मीर में जो है सैफरन का बहुत अच्छा उत्पादन होता है। ठीक है, so Kashmir is the correct option. Next है which of the following state does not border with Bangladesh. तो इसमें से कौन सा स्टेट है जो बांग्लादेश के साथ, अ, बॉर्डर नहीं करता है? पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि इंडिया जो है लार्जेस्ट बाउंड्री किसके साथ, किस स्टेट के, अ, सॉरी, किस कंट्री के साथ शेयर करता है, तो अपनी लार्जेस्ट बाउंड्री वो बांग्लादेश के साथ ही शेयर करता है। और इसमें जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा, कौन सा स्टेट है जो जिसमें आपका, अ, बांग्लादेश वो नहीं है, ठीक है, बांग्लादेश जो है बॉर्डर नहीं करता है, स्टेट टच नहीं करता है बांग्लादेश को, that is your Nagaland. D is the correct option. बात करते हैं नेक्स्ट, अ, क्वेश्चन की, in which state Sangai festival is celebrated. जो आपके संघाई है वो कहाँ होता है? वो आपके मणिपुर में सिलेक्ट, अ, वो होता है, सेलिब्रेट किया जाता है। संघाई कहाँ? मणिपुर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state is Sabarimala temple situated? तो कहाँ है वो आपका, ये आपको आगे के लिए भी याद रखना है, वो आपके केरला में है, ठीक है। सबरीमाला टेम्पल जो है वो कहाँ है, केरला में है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है which of the following is not a natural lake in HP. तो आपको पता है रेणुका एक नेचुरल लेक है, पराशर भी एक है, नाको भी एक नेचुरल लेक है। तो सिर्फ और सिर्फ कौन सा, चमेरा जो है वो आ, आपका नेचुरल लेक नहीं है। हमने अभी थोड़े टाइम पहले कहा जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पे हिमाचल में जो प्रोजेक्ट्स है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पे, जो हमने क्या किए थे, एक पूरी वीडियो बनाई है जिसमें हमने चमेरा को भी डिस्कस किया था। चमेरा वन टू एंड थ्री जो है हमने उसको डिस्कस किया था, जो आपके प्रोजेक्ट है। तो ये कहाँ, ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। एंड ये कौन सी रिवर पे है, रिवर रावी पे है, ठीक है। इसकी चीफ एग्जीक्यूटिव एजेंसीज के बारे में भी हमने डिस्कस किया था। अगर आपने वो अभी तक hydro electricity projects in Himachal Pradesh वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका which of the following is not a tribe of Himachal Pradesh. तो इसमें से कौन सा आपका बकरवाल जो है, वाल जो है ये नहीं है, तो C is the correct option. Next है under which section, sorry under which schedule of the constitution tribal areas in HP have been declared as schedule areas. तो कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के उससे है ये आपके, आ, कौन से शेड्यूल में है ये आपके, तो ये आपके है फिफ्थ शेड्यूल में, ठीक है। A is the correct option. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, according to 2011 census female literacy rate in HP is, तो फीमेल की कितनी है, अगर आप इसमें नियर अबाउट जो आंसर देखोगे, ठीक है, नियर नियर अबाउट ही आंसर आपको देखना पड़ेगा इसमें, तो वो है आपकी seventy three point five one, ठीक है। एग्जैक्ट तो नहीं दी है बट जो नियरेस्ट आंसर है वो यही है। अगर ओवरऑल पूछा जाता, ठीक है, अगर ओवरऑल पूछा जाता कि ओवरऑल कितनी है तो 82.80 है हिमाचल की literacy rate. How many panchayats were there in Himachal Pradesh before the recent proposal of approval of new panchayats? So new panchayat बनने से पहले आपकी 230 न्यू पंचायत्स बनी थी, तो उससे पहले कितनी पंचायत थी, तो आपकी three hundred, three thousand two hundred twenty six थी। एंड आपकी कितनी और नई बनी थी, आपकी टू हंड्रेड थर्टी जो है नई पंचायत बनी थी। और अब कितनी है आपकी three hundred, three thousand four hundred fifty six आपकी न्यू पंचायत बन चुकी हैं। नेक्स्ट बात करेंगे which of the following is the largest river in Himachal Pradesh. See आपकी इसमें से जो इन चार ऑप्शन में से आपको करेक्ट बताना है, तो वैसे तो आपको पता है कौन सी है आपकी सतलुज है, बट इसमें सतलुज ऑप्शन में नहीं गई है, यमुना वैसे ही सबसे छोटी है, तो B A C Beas is the correct option. Next जो क्वेश्चन है आपका, इसमें आपके आपने एच पी एस एस सी का भी रिसेंटली एक एग्जाम हुआ, तो अगर आपने वो देखा हो क्वेश्चन तो उसमें पूछा गया था हिमाचल प्रदेश की स्टेट गेम कौन सी है, तो वॉलीबॉल है। तो इसमें यही पूछा गया आपके volleyball is the state game of Himachal Pradesh, ये तो आपको बता दिया गया है। इसमें आपको ये बताना है how many players play on each side, तो कितने सिक्स प्लेयर्स खेलते हैं ईच साइड पे, तो B is the correct option.
बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। In which sorry India won gold medal in 1946 sorry 64 Olympic hockey under the captaincy of which player? तो कौन से? चरणजीत सिंह की कैप्टनसी में उन्होंने जीता था ओलंपिक हॉकी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका छमक छनक छम dance of Lahaul Spiti is performed as a tribute to. See आपको पता है लाहौल स्पीति से रिलेटेड है क्वेश्चंस, तो आपके ज़्यादा से ज़्यादा जो आंसर्स जाएंगे वो लॉर्ड बुद्धा के साथ जाएंगे, ठीक है। So Lord Buddha is the correct option. Next question है personal law subject like marriage, divorce and inheritance are included in which of the following list of ninth schedule of our constitution. See इसमें से आपसे ये भी पूछा जाता है कौन से स्केड्यूल में है आपके, ठीक है, आपके मैरिज डिवोर्स ये जो है ये किस में आता है, ये आपके नाइन्थ शेड्यूल में आता है, यहाँ पर आपको ये बता दिया गया है। एक क्वेश्चन तो आपका यही बन जाता है। नेक्स्ट अब आपसे पूछा गया है कौन सी लिस्ट आप मतलब कौन सी लिस्ट में है, लिस्ट पूछी गई है, तो लिस्ट कौन सी आपकी कॉन्करेंट लिस्ट है, C is the correct option. Next जो क्वेश्चन है which state got top position in environment index in 2020, तो कौन सा? सी अगर हम हिमाचल की बात करें जाए तो हिमाचल टेंथ पे था इंडिया में बात की जाए, ठीक है। केरला की बात की जाए केरला फोर्थ पे था। असम की बात की जाए असम में जो है आपके वो ट्वेंटी फर्स्ट रैंक पे था और मिजोरम जो था वो इलेवेंथ रैंक पे था। तो इसमें जो आपका आंसर बन जाएगा वो क्या रहेगा, वो बी केरला रहेगा, ठीक है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, how many square square metres are there in half an acre. अगर हम एकड़ की बात करें जाए तो कितने होते हैं, तो वो होते हैं आपके, अगर हम हाफ एकड़ की पूरी बात की जाए तो वो कितना होता है, two thousand twenty three point four three square kilometre रह, मीटर रहता है आपका, ठीक है। बट इसमें आपका ये नहीं है, तो अराउंड अबाउट आप इसके अराउंड अबाउट जाओगे तो B two thousand is the correct option, बाकी तो बहुत दूर दूर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following river creates conventional frontier between आपका South India and North India, तो कौन सी आपकी Narmada river, A B is the right answer. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये एंड आप देख सकते हैं अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा डिफरेंट सा भी है, हटके भी है थोड़ा क्वेश्चन, तो B Narmada is the correct answer. Next आपको बताना है which of the following valley is not situated in Himachal Pradesh, तो आपको पता है सांगला भी हिमाचल प्रदेश में है, तीर्थन भी हिमाचल प्रदेश में, पिन वैली भी हिमाचल प्रदेश में, तो कौन सी नहीं है, अराकू नहीं है। अराकू का है आपके अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट है आपका which when is Hindi Diwas celebrated across the country, तो हिंदी दिवस कहाँ कब सेलिब्रेट होता है आपके फोर्टीन सितंबर को सेलिब्रेट होता है। आपको बताना है वर्ल्ड हिंदी डे कब सेलिब्रेट होता है, कमेंट बॉक्स में वर्ल्ड हिंदी डे कब सेलिब्रेट होता है कमेंट बॉक्स में बताना है। मैं आपको हिंट दे देती हूँ, जनवरी के मंथ में ये सेलिब्रेट होता है, आपको सिर्फ और सिर्फ डेट बतानी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खुमोन Khonoma in in India is first green village. See एक आपको बता दिया तो आपका नाम बता दिया। अगर आपसे ये भी पूछे थे first green village in India is, तो आपको उस उसका नाम बताना, तो आपका खोनोमा जो है वो फ़र्स्ट इंडियन विलेज है आपका, फ़र्स्ट ग्रीन इंडियन विलेज है आपका, ठीक है। और कौन सी स्टेट में पूछा गया है आपको, कौन सी स्टेट में है ये? आपकी नागालैंड में है ये। कहाँ है? नागालैंड में। तो इसमें जो B will be the correct option. Next बात कर लेते हैं, how much percent area is under forest in HP according to India state of forest report 2020। तो कितना है आपका? वो है 66.52%। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हिमाचल जीके के लिए, बहुत बार पूछा जा चुका है एंड इम्पॉर्टेंट भी है, ठीक है। आपको टोटल एरिया तो पता है ना, 55673 जो है आपका टोटल एरिया है हिमाचल प्रदेश का, ठीक है। उसमें से 66.52% जो है वो क्या है आपका फॉरेस्ट कवर है, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका, if you write down all numbers from 1 to 100 then how many times do you write 3। आपको बताना है तीन आप कितनी बार लिखते हो। तो इसमें आपको एक चीज़ याद रखनी है, अगर आप ज़ीरो की बात करो वन टू हंड्रेड में ज़ीरो कितनी बार आता है तो इलेवन बार आता है। वन की बात करो तो वन ट्वेंटी वन टाइम्स आता है। एंड आप अगर बात करो टू से लेके नाइन तक जो नंबर है आपके वो कितनी बार आते हैं, बीस बार आते हैं। सो टू के टू से नाइन के बीच में थ्री भी फॉल करता है, ठीक है। जो थ्री है वो कितनी बार आएगा, तो twenty is the correct answer. Next बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन की, in a garden there are hundred rows and twenty columns of apple tree. The distance between the two trees is 2 meter and distance of 1 meter is left from all side of the boundary of the garden. The length of the garden is, यहाँ पर जो आंसर है वो गलत दिया गया है, ये इनमें से कोई भी नहीं है, ठीक है। ये जो आपके ऑप्शंस दिए गए हैं 24 मीटर आपका आता आंसर, अगर यहाँ पर जो आपके ये वैल्यूज़ जो है वो 12 एंड 10 रहती तब, ठीक है। सो क्वेश्चन थोड़ा शायद से गलत है, ये नंबर्स जो है वो गलत प्रिंट हो चुके हैं। नेक्स्ट है आपका the height of Statue of Unity, जो आपकी सरदार वल्लभ भाई पटेल की है, तो उसकी आपकी जो कितनी हाइट है 182 मीटर्स है। अगर हम इसकी फीट में बात करी जाए, फीट में भी इसका क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो ये है 597 फीट, ठीक है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Himachal Pradesh became the eighteen state of union Indian Union on, तो कब हुआ था? 25 जनवरी 1971 is the correct option.
सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो जो आपका ये क्वेश्चन है which is the largest state जो which is the state largest producer of hydro power in India तो इसमें जो आपका आंसर रहेगा वो ए उत्तराखंड रहेगा। एंड आपको पता होना चाहिए उत्तराखंड में आपका जो टेहरी डैम है, ये क्या है आपका? ये highest hydro electric power project है कंट्री में, ठीक है? टेहरी डैम जो है। नेक्स्ट है आपका Andhra hydel project in H P is is situated in which district इसी मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी बोला था, जब हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था आपके हाइड्रो इलेक्ट्रिक जो वो था प्रोजेक्ट्स के बारे में, वहाँ पर मैंने आपको बोला था कि मैंने इस पर एक वीडियो बना दी ऑलरेडी एंड आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगा। अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो आपको स्टार्टिंग में ही जो फर्स्ट जो हमने आंध्रा हाइड्रल प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस किया था तो कहाँ ये आपके हैं, ये आपके शिमला डिस्ट्रिक्ट में फॉल करती हैं। सो, आप देख सकते हो ये इम्पोर्ट ये वीडियो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो hydro electricity in HP वाली क्योंकि यहाँ से आपको क्वेश्चन डेफिनेटली देखने को मिलते हैं। तो अभी तक अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक दिया गया है। और भी हमने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं आपके princely states पे भी बनाई हैं। देन ओल्ड नेम जहाँ से क्वेश्चन बनता है एंशिएंट नेम जो है आपके हिमाचल प्रदेश की रियासतों के या आपके हिस्टोरिकल towns के, वो भी हमने बना दिए वीडियो। सो ये सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस एंड आने वाली भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस आने वाली हैं, जैसे आपके टेम्पल्स पे आने वाली है देन आपके हिस्टोरिकल towns पे भी आने वाली हैं, ठीक है। princely states में भी हमने सब कुछ डिस्कस किया था कि प्रिंसली स्टेट का ओल्ड नेम क्या था, फिर उसकी कैपिटल कहाँ कहाँ थी एंड उसके जो किसने उसको फाउंड किया था और उसके लास्ट रूलर कौन थे। अगर आपने देख रहे होंगे H P S S C की सीरीज़ भी देखते हो अगर आप, तो वहाँ पर भी आपने देखोगे यहाँ से क्वेश्चंस डेफिनेटली पूछे जाते हैं। तो सबका जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया गया है, आप वो सारी अच्छे से वो वीडियोस देख सकते हो। नेक्स्ट है which city is called the city of lakes तो आपका किसको बोला जाता है? उदयपुर को बोला जाता है। A is the correct option. Next जो क्वेश्चन है आपका there have been two Indian field marshal so far one of them is Sen थोड़ा क्वेश्चन क्लियर नहीं है who is the another one तो इसमें जो आपका जो आंसर रहेगा वो के एम करियप्पा रहेगा, ठीक है? ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following is odd तो इसमें जो आपका ऑड वन आउट है वो है लेदर क्यों? वूल कॉटन और सिल्क जो है, ये कहाँ से मिलती है आपको? अच्छा। सो, इसमें जो ऑड वन आउट है वो आपका लेदर है, ठीक है, लेदर, क्योंकि wool and cotton and silk जो है ये आपकी, आप किसी चीज़ को ये प्लांट एंड एनिमल से, वैसे तो लेदर भी आप एनिमल से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, बट ये किलिंग आप बोल सकते हो अगर आप इसको इस लॉजिक में देखा जाए तो लेदर से क्या होता है, आप किल करते हो एनिमल्स को, ठीक है, फिर आप उनकी स्किन एक्सट्रैक्ट करते हो। वेराज जो ये आपकी वूल है, वूल एक आउटर लेयर जो है हेयर्स की वो ही रिमूव करते हो, उसकी वजह से आपको वूल मिल जाती है, उसमें आप एनिमल को कोई भी हार्म नहीं पहुंचाते हो।
ठीक है, नेक्स्ट आपकी जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जोजीबिनी जो आपकी Tunzi was crowned as Miss Universe in which year. तो कौन सी ईयर में इनको क्राउन किया था? तो ये आपके जो है 2019 में क्राउन किया गया था। A is the correct option. कहाँ की है ये? अफ्रीका से बिलोंग करते हैं ये। ठीक है, इस, इस क्वेश्चन में जो इस वीडियो में हम अराउंड अबाउट 50 क्वेश्चन ही डिस्कस करेंगे, बाकी जो आपका इंग्लिश पार्ट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में ही डिस्कस करेंगे, वरना बहुत बड़ी बन जाएगी। नेक्स्ट आपके fast tags for all collection of work on which technology, तो कौन सी है? तो ये आपके रिफ्ट द्वारा है की गई हुई, तो B is the correct answer. Next है which pass separate Lahaul Spiti, Lahaul from Spiti, तो कौन सा पास uh, जो है वो सेपरेट करता है, कौन सा uh, पास जो सेपरेट करता है वो है आपका कुंजुम पास। ठीक है, बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। What is the old name of Himachal Pradesh? तो हिमाचल प्रदेश का ओल्ड नेम क्या था? सो आपको ये पता होना चाहिए त्रिगर्ता, जो कि आपकी कांगड़ा की एक रियासत थी और कांगड़ा का भी एंशिएंट नेम था, वो ही हिमाचल का भी ओल्ड नेम बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who has been awarded as DRDO scientist of the year award 2020? तो किसको? हेमंत कुमार पांडे को ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट है who is credited with in inventing mobile phones, तो आपके मार्टिन कूपर को दिया गया है ये। ठीक है, A is the correct option. अब ग्राहम बेल आपको पता है ना, टेलीफोन उन्होंने इन्वेंट किया था। नेक्स्ट जो है आपका रीजनिंग क्वेश्चन है, if one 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 four times one is equals to R, four times two is equals to T, three times three, sorry three times four is three, four times is equals to E and four जो है चार बारी एन है, देन पांच बारी क्या होगा? वाई जी पी के। सी इसमें जो लॉजिक लगाया गया है, अगर आप one plus one plus one plus one मतलब चार बार आप वन को प्लस करोगे तो आंसर क्या आएगा? फोर। ठीक है, एंड फोर का लास्ट लेटर क्या है? आर, तो one is equals to R लिखा गया है। वैसे ही आप two plus two plus two plus two, तो ये कितना होगा? एट। एट का लास्ट आंसर डिजिट क्या है? टी, तो वैसे ही two is equals to T लगाया गया है। ठीक है, वैसे ही three plus three plus three plus three कितना होता है? कितना होता है वो आपका होता है सिक्सटीन है ना, नहीं, three plus six six nine twelve, sorry twelve होता है। तो ट्वेल्व का लास्ट क्या है आपका, ट्वेल्व का लास्ट जो है आपका वो ई है, ठीक है। वैसे ही आप four plus four eight twelve sixteen, four plus four कितना होगा आपका सिक्सटीन, और सिक्सटीन का लास्ट लेटर क्या है एन, ठीक है। तो वैसे ही अब five plus five plus five plus five twenty होता है, एंड ट्वेंटी का लास्ट लेटर क्या है वाई, तो इसका जो आपका आंसर रहेगा वो ए वाई रहेगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, India has recently signed MOU for peaceful use of outer space with which country. तो इसमें जो आपका आंसर रहेगा वो किसके साथ की थी, भूटान के साथ की गई है, ठीक है। आपको भूटान की कैपिटल भी पता होनी चाहिए और इसकी करेंसी भी पता होनी चाहिए। जैसे कि आपके भूटान की कैपिटल क्या है, थिम्पू है, ठीक है। करेंसी भी आपको पता होनी चाहिए, आपको वैसे श्रीलंका की भी, रशिया की भी आपको, क्योंकि ये भी यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। कैपिटल एंड करेंसी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, which of the following vice president did not become president of India. तो इसमें आपका जो आंसर रहेगा वो Hamid Ansari is the correct option. Next है, which state government has launched Jeevan Amrit Yojana to boost immune system of people to fight COVID nineteen disease. तो ये किसने की है, मध्य प्रदेश ने की है, ठीक है। नेक्स्ट जो है, which state election commission became the first to launch face recognition app for voters in India. तो इसमें जो आपका जो आंसर रहेगा वो तेलंगाना रहेगा, is the correct option. Next है आपका, which organisation has launched Kisan Sabha app to connect farmers with supply chains and freight transportation management system. तो किसने, सी एस आई आर ने की है ये, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, who is the author of Wings of Fire, या ये किस, ये ऑटोबायोग्राफी है ये बुक, तो क्या इसने लिखी थी, बहुत इजी है, ए पी जे अब्दुल कलाम ने लिखी थी। नेक्स्ट है हेडक्वार्टर्स ऑफ यू एन ओ, तो कहाँ है ये, आपके न्यूयॉर्क में है, D is the correct option. बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की आपकी, name the former finance minister who of India who has who was given the given the Economic Times Lifetime Achievement Award in for Public Service 2019। तो किसको, अरुण जेटली जी को दिया गया है। नेक्स्ट आपका है, name the Bharat Ratna award whose death anniversary is celebrated as Mahaparinirvana जो दिवस जो है आपका ऑन सिक्स्थ दिसंबर। तो इसमें जो आपका आंसर रहेगा वो है बी आर अंबेडकर, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन इसका, Florence Nightingale Medal Institute in institute in 1912 is given for distinguished service in the field of, तो कौन सी फील्ड में ये दिया जाता है आपके, पब्लिक हेल्थ एंड नर्सिंग के। ठीक है, ये फर्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन हमने डिस्कस कर दिए, अराउंड अबाउट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस जो कि आपकी हिंदी एंड इंग्लिश सेक्शन के हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.